आवर यूटूब चैनल अस्वाम अलेकूम उमीद करता हूँ आप सब लोग खरियत से हो गए तो काफी लोगों की दोस्तों की डिमांड आई के रिबॉंट हैमर के बारे में हमें एक वीडियो जो है ना वो बना के दें तो मैं दोस्तों को बताता चलूँ के ये हमारे पास रिबॉंट हैमर है ठीक है तो ये इसका पलग है ये इसकी वैलियूज लिखी हुई है और ये इसका पलंजर है ठीक है ये इसका पलंजर है तो और इसके उपर ये जो ग्राफ है इसमें हम वैलियूज फुट करके इसकी स् सकते हैं तो आजाए हम चलते हैं अपनी कैलकुलेशन की तरफ तो जो हमने कल एक वीडियो बनाई थी उसमें हमने साइड पे जो है ना होरिजन्टली स्ट्रक्चर पे जो ना वैल्यू लियें तो सबसे पहले हमने जो पहली वैल्यू ली वो 32 आई उसके बाद दूसरी वैल्य फिर तीसरी वैल्यू थाटी एट इसी तरह तीन वैल्यू हमने अज्यूम की और इनकी जो एवरिज आई हमारे पास वो 35 ठीक है तो यहां तक आपको समझ आगी होगी अभी हम यह जो ग्राफ बना हुआ है हमारे रिपॉंट हैमर के उपर वही ग्राफ आपके सामने में हमारे पास जो है ना वो होरिजन्टल कंसीडर किया गया है तो आज है हम यह इस साइड पर आप देखें जरा के यह हमारे पास पी एसाई लिखा हुआ है ठीक है तो यह 1500 पी एसाई दो हजार तीन हजार चार हजार पांच हजार शे हजार इसी तरह यह हमारे पास पी एसाई हैं और यह हमारे पास है रिबॉंड की वैल्यूज बीस पचीस तीस पैंतीस चालीस पंतालीस पचास और यह देखें उस साइड पे आपको दिखाया हमने PSI इस साइड पे हमने मेगा पास्कल देखें आप यह सामने आपको मेगा पास्कल नदर आ रहा है 10.3 13.8 20.7 27.6 34.5 इसी तरह से यह सारी वैल्यूज लिखे हुई है तो अभी हमारे पास जो एवरेज आई है वो है 35 तो यह हमारे पास जो वैल्यूज है यह देख लें आप यह जो वर्टिकल है वो A है और जो हमने structure पे जो वैल्यूज लिए है वो horizontally है तो हमने देखना है horizontal को तो मैं आपको बताओं यह हमारे पास B है horizontal में तो हमने देखना है कि हमारा B कहां पे है तो हमारी जो B की limit है ग्राफ में दिए ही वो यहां से लेकर यहां तक आ रही है ठीक है यह गौर से देख ल हमारी किस ग्राफ में जाती है तो यह 20, 25, 30, 35 हमारे पास जो values की average आई वो है 35 आप देखते चलें यह सामने आपको नजर आ रही होगी यहां पे आके हमारा graph जो है वो यहां पे line को टच कर रहा है ठीक है तो इसी के सामने हम इसी पे यह point लगाएंगे तो इसी के सामने हमने देखा है कि यह हमारे पास यह उपर 45 की आ रही है PSI की line हमारे पास जो graph टच कर रहा है वो है 44 पे तो हम इसे कह सकते हैं कि जो हमारे पास concrete की strength आई है वो है PSI वो है 44 और जो mega Pascal में अगर आप देखना चाहते हैं आपको reading की जरूत है mega Pascal में वो है 31.0 ठीक है तो अभी आपको इस पूरी वीडियो की हमने practical भी बताया और calculate करके भी हमने बताया तो उमीद करता हूँ यह आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको मुकमल दोर पे समझ भी आई होगी अगर किसी दोस्त का कोई question हो तो वो comment box में लिख सकता है तो इसी से मुझे देए इजादत हम like और share करें thank you very much